Social media के बज पर जाएंगे तो आपको लगेगा कि अभी एक जंग छिड़ी हुई है India और Maldives के बीच में। हुआ यूं कि Maldives के कुछ चिंटू नेताओं ने Social Media पर चौड़ होने की कोशिश की, अपने कंस्टिट्यूएंसी को खुश करने की कोशिश की, अपने घर में anti India anti Hindu post लिख डाले, सोचा कि भाई वहां लोग वाहवाही करेंगे। अब इसके बाद जो फॉल आउट हुआ वो डिप्लोमेटिकली हैंडल भी हो सकता था। India के पास और हमारे जयशंकर जी के पास इतनी ऐड तो है कि भाई Maldives के कुछ नेताओं को अपनी जगह दिखा दी जाए, लेकिन वो बन गया उल्टा one of the biggest boycott movements in India. बने अगर Boycott Bollywood और बॉयकॉट पठान की बात करें तो ये boycott maldives का जो ट्रेंड है ये शायद उससे भी अब आगे चल चुका है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि पठान वाला बॉयकॉट तो फेल कर गया, पठान तो सुपर हिट 1000 करोड़ पिक्चर बन गई। यहां क्या होने वाला है? क्योंकि ये बॉयकॉट सिर्फ टूरिस्ट को रोकने वाला बॉयकॉट नहीं है। अगर टूरिस्ट वहां ना भी जाए, कल एक भारतीय भी अगर Maldives ना जाए, तब भी ये boycott maldives बैकफायर कर सकता है हमारे देश के लिए। और कोई और पीछे मंद मंद मुस्कुरा रहा है जब ये सारा पूरा कांड चल रहा है। कैसे बैकफायर हो सकता है ये जानेंगे आज के एपिसोड में। कैसे ये 300 स्क्वायर किलोमीटर वाला देश इतना मैटर करता है, भाई कोई जाए ना जाए क्या फर्क पड़ता है एक छोटे से Maldives से। और क्यों ये जो पूरा युद्ध है ये एक Social Media क्रिएशन है, हाइपर नेशनलिस्टिक फ्रेंजी है, और कैसे ये हमारी चीजें और बर्बाद और, और ज्यादा खराब कर सकता है, ये समझेंगे आज के एपिसोड में। देखिए, शुरुआत बहुत ही नॉर्मल तरीके से हुई थी। आम दिन था प्रधानमंत्री मोदी के कार्यकाल में कि भाई पहुंचे थे लक्षद्वीप, वहां अपना यूजुअल फोटोशूट करवा रहे थे, प्रिस्टीन बीचेस में वो चल रहे थे, उसके वीडियो आ रहे थे, हम देख रहे थे, स्नॉर्कलिंग कर रहे थे और बहुत आनंद ले रहे थे लक्षद्वीप की प्रिस्टीन नेचुरल ब्यूटी का। याद रखिए, मोदी सरकार या भारत सरकार ने कभी भी किसी को टैग या टारगेट नहीं किया था, किसी भी और दूसरे टूरिस्ट स्पॉट को या डेस्टिनेशन को चैलेंज नहीं किया था। ये काम उनके फैन, ये काम Social Media पे अल्ट्रा नेशनलिस्ट ने किया। जब प्रधानमंत्री मोदी के ये छवि उन्होंने देखी तो उन्होंने ये कहा कि क्यों न लक्षद्वीप को एक ऑल्टरनेट हॉलिडे डेस्टिनेशन बनाया जाए वर्सेस Maldives. अब आदत तो है ही है, कोई अपनी चीज हम ठीक से नहीं कर सकते, हाँ हमेशा एक वर्सेस होना होगा। तो अगर लक्षद्वीप पर अच्छा काम करना होगा तो हमें वर्सेस Maldives करना होगा। अब अल्ट्रा नेशनलिस्ट सिर्फ हमारे देश में तो है नहीं, Maldives में भी है। Maldives के कुछ अल्ट्रा नेशनलिस्ट वेबसाइट्स ने जो स्पेशलाइज करते हैं लोकल न्यूज पे, उन्होंने ये ट्वीट्स उठाए, उन्होंने ये ट्रेंड उठाया और अपने हेडलाइन में ये छापना शुरू किया कि भारत सरकार एक कैंपेन लॉन्च कर रही है मालदीवियन टूरिज्म को चैलेंज करने के लिए। मालदीवियन Social Media यूजर्स ने भी इस ट्रेंड पर पकड़ा। अब ऑलरेडी anti-India सेंटिमेंट है, क्यों है अभी समझाता हूं। ऑलरेडी anti-India सेंटिमेंट वहां है, उसके ऊपर उन्होंने भी तेज तड़ाक पर डिस्पैरेजिंग रिमार्क्स डालने शुरू कर दिए। जैसा कि यहां अल्ट्रा नेशनलिस्ट होते हैं वहां भी होते हैं, उल्टी सीधी बातें करनी शुरू कर दी, इंसल्टिंग काम करना शुरू कर दिया। अब Maldives में जो नई सरकार आई है वो Anti-India प्लैंक पर आई है, India आउट प्लैंक पर आई है। उन्होंने देखा आपदा में अवसर का प्रभाव, उन्होंने देखा, उन्होंने कहा दो चार ट्वीट हम भी मार देते हैं। इसमें से प्रमुख तीन डेप्यूटी मिनिस्टर्स हैं। बोलना यहां भी इंपॉर्टेंट है कि वैसे 200 के करीबन मिनिस्टर्स और डेप्यूटी मिनिस्टर्स हैं, उनमें से तीन चंटू यूथ मिनिस्टर्स डेप्यूटी मिनिस्टर्स थे जिन्होंने अंट संट बोलना शुरू कर दिया। कहा कि भाई अच्छी मूव है, लेकिन ये बात कहां से आ गई कि आप हमारे साथ कंपटीशन कर रहे हो? अरे आप हमारे तरह सर्विस कैसे दे सकते हो? आप हमारे तरह साफ कैसे हो सकते हो? आप में से तो बांस आती है, आपके कमरों में से तो हमेशा बांस ही आती रहेगी। ये सबसे बड़ा आपका कांड होगा, आप कभी भी हमसे कंपीट नहीं कर सकते हो। अरे आप बड़े देश हो, आप कंपीट करना चाहते हो, हमारी छोटी सी इकोनॉमी, श्रीलंका जैसी इकोनॉमी, आप अब ये जो टूरिज्म है हमसे छीनने की कोशिश कर रही हो। और जो डेप्यूटी मिनिस्टर मरियम है वो तो एक स्टेप आगे, क्योंकि उन, उन्होंने तो मोदी जी खास पसंद नहीं है, उन्हें क्लाउन बोल दिया, पपेट बोल दिया। ये सारे ट्वीट्स अब वैसे ट्विटर से डिलीट हो चुके हैं, लेकिन ये एक फ्लरी ऑफ ट्वीट्स आए। उसके बाद तो ऑब्वियसली ट्विटर पर बैकलैश जो हुआ, उसके बाद जो जंग छिड़ी और उसके बाद जो डिजिटल सुनामी आई जो Maldives पर गिरी। India में बहुत जल्दी ही इन ट्वीट्स का रिएक्शन आने लगा और बहुत लोग गुस्सा थे। और जाहिर सी बात है, गुस्सा होने वाली भी बात थी, ऐसे ट्वीट्स की कोई जरूरत नहीं थी। हाँ ठीक है, सिटीजन्स एक दूसरे के खिलाफ अगर छीछा लेदर कर भी रहे थे, आप तो मंत्रीगण हो, चलो ठीक है, अंटू चंटू डेप्यूटी मिनिस्टर हो, लेकिन हो तो सरकारी मिनिस्टर, आपको ऐसे ट्वीट तो करना नहीं चाहिए था। रिएक्शन आता है, दूसरे तरफ से भी रिएक्शन आता है। Maldives association of tourism industry और माटी वो कहती है भैया देखिए हम तो स्ट्रांगली कंडेम करते हैं ये डेरोगेटरी कमेंट्स, uh, ये जो डेप्यूटी मिनिस्टर ने किया है, ये जो प्रधानमंत्री narendra modi के खिलाफ जो ट्वीट्स की हैं जब वो लक्षद्वीप गए थे, we don't stand by it. यहां India में भी confederation of all India traders या CATI जिसे कहा जाता है, उसने कहा कि भाई domestic traders and exporter should restrain, भैया बिजनेस ही मत करो Maldives के साथ, क्योंकि ये जो पूरा एक ट्रेंड बन गया था boycott maldives का। उधर डेप्यूटी स्पीकर, जो former deputy speaker of Maldives रह चुकी हैं ईवा अब्दुल्ला, उन्होंने इंडियन मीडिया के साथ बात करते हुए कहा, एनडीटीवी के साथ बात करते हुए कहा कि ये शेमफुल एंड रेसिस्ट कमेंट्स हैं। उन्होंने पर्सनली अपोलोजाइज किया और इंडियन से भी बोला कि ये देखिए बॉयकॉट कैंपेन चलाने की कोई जरूरत नहीं है, इसको आप खत्म करिए। उसके ऊपर उन्होंने माना कि ये जो आउटरेज है अंडरस्टैंडेबल है, and I quote, Indians are rightfully angry, the comments are outrageous. लेकिन ये जो कमेंट्स हैं ये क्या एक देश के पूरे स्ट्रेटेजिक और डिप्लोमेटिक रिलेशंस को हिला सकते हैं, या फिर ये जो रिलेशंस हिल रहे हैं इसके पीछे एक और स्टोरी है, ये समझने की जरूरत है। देखिए मालदीवन एनवॉय को जो India में है उन्हें भी समन किया गया, उन्हें भी खरी कोटी सुनाई दी गई और एक्शन लिया गया है और काफी जल्दी ही लिया गया है। ये जो डेप्यूटी मिनिस्टर्स थे जिन्होंने anti Hindu anti India post लिखे थे उन्हें सस्पेंड भी कर दिया गया है। माशा शरीफ, मरियम शियोना, अब्दुल्ला मजूम मजीद, इन्हें सस्पेंड कर दिया गया है for their anti India post. Maldivian foreign ministry earlier उन्होंने यह भी साफ साफ कह दिया है कि वेल ये डेरोगेटरी रिमार्क्स थे, वो इन रिमार्क्स के बारे में जानते हैं और ये जो उन्होंने लिखा है ये इनके पर्सनल व्यूज हैं, ये सरकारी पोजीशन नहीं है, तो उन्होंने अपने आप को डिस्टेंस भी कर लिया। लेकिन फिर आप कहोगे कि ये जो बॉयकॉट वाला मूव था ये तो काफी सक्सेसफुल हो गया, इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होनी चाहिए, ये तो एक विक्ट्री है। और यहां आता है complicated issue of geopolitics and diplomacy, क्योंकि ये जो boycott maldives वाला जो ट्रेंड है इसको हाइपर नेशनलिस्टिक तरीके से जो चलाया जा रहा है उसका एक लॉन्ग टर्म ramification होगा, क्योंकि ये जो चीजें हैं इनको एक सरकारी जरिए से किया जाता है, डिप्लोमेटिक चैनल से किया जाता है। लेकिन हमारी जो thin skin social media warriors हैं जिन्हें हमेशा किसी चीज पर गुस्सा होना जरूरी है, अब Boycott Bollywood से तो काम नहीं चल रहा था तो अब सीधे boycott maldives ही कर देंगे। अभी कनाडा के ऊपर भी काफी बरसे थे, लेकिन इनको यह समझना पड़ेगा कि आप अपने नेबर्स को ना इस तरीके से मार पीट के सबमिशन में नहीं डाल सकते हो जैसा कि आप किसी दूसरे you know journalist को करने की कोशिश करते हो। जो सेलिब्रिटीज हैं देखिए कितनी आराम से Maldives के बारे में बोलते हैं, अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में नहीं बोल सकते, इन्फ्लेशन के बारे में नहीं बोलेंगे, बिल्किस बानो के बारे में नहीं बोलेंगे, मणिपुर के बारे में नहीं बोलेंगे, लेकिन Maldives की जहां बात आई हाइपर एक्टिव हो गए, ट्वीट पर ट्वीट, ट्वीट पर ट्वीट। इसको कहते हैं फकीरी या सिलेक्टिव कॉन्शियंस, जो भी आप मान लें। कल तक Maldives में खुद मस्ती करने वाले अक्षय अब आकर कहते हैं कि भाई Maldives जाने की जरूरत नहीं है। उधर कॉमेडी ऑफ एरर्स भी चल रहा है, किरण रिजिजू, रणवीर, अमिताभ बच्चन ऐसे ऐसे ट्वीट्स को ट्वीट कर रहे हैं, रीट्वीट कर रहे हैं, जहां बोला जा रहा है कि Maldives जाने की जरूरत नहीं है, लक्षद्वीप जाने की जरूरत है, लेकिन फोटो सिर्फ Maldives के ही लगे हुए हैं। हो सकता है प्रेशर आया ऊपर से। अमिताभ बच्चन जो अपने हर ट्वीट पर एक नंबर डालते हैं और उस नंबर को अगर गलत हो जाए उसको करेक्ट करते हैं, इस बार अननंबर्ड ट्वीट डाल दिया, बिना किसी नंबर ही ये ट्वीट डाल दिया वीरेंद्र सहवाग को सपोर्ट करते हुए कि कोई जरूरत नहीं है कि वो लोग, हम लोग Maldives जाएं। ऑल्दो <clears throat> गलती से वीरू भाई ने भी Bora Bora island of French Polynesia की एक फोटो लगा दी अपने ट्वीट पर। लेकिन ये आप हालत देख सकते हैं कि लक्षद्वीप कहां है, मैप पे ये नहीं मालूम है, लक्षद्वीप के फोटोज क्या है ये नहीं मालूम है, लेकिन boycott maldives पर सब एकदम आमादा पड़े हुए हैं। अब इसी हलाबलू के अंदर कंपनीज ने कहा कि भाई आपदा में हम भी अवसर ले लेते हैं। ईज माई ट्रिप जो एक ट्रैवल कंपनी है उसने बोला कि हम अपने सारे बुकिंग्स ही कैंसिल कर रहे हैं, हम और बुकिंग ही नहीं लेंगे, आप हमारे प्लेटफॉर्म पर Maldives के लिए फ्लाइट ही नहीं बुक कर सकते हो। उधर दूसरी जो ट्रैवल कंपनीज हैं उन्होंने ये बताया कि हाँ, हमें देखने में आया है कि जहां तक लक्षद्वीप की बात है 3400% जंप है in searches related to Lakshadweep, और अब हम लक्षद्वीप के लिए अलग-अलग पैकेजेस बनाएंगे। अच्छी बात है, पैकेजेस बनाइए, लक्षद्वीप को और टूरिस्ट फ्रेंडली बनाइए, बिल्कुल अच्छी बात है। और लक्षद्वीप वर्सेस Maldives का कंपैरिजन क्या बैठता है वो भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन ये पूरा इशू, ये पूरा मुद्दा जो Social Media पे चला, ये डैमेजिंग क्यों है?
हमारे Maldives के साथ दो लेवल पर कॉन्टैक्ट्स हैं, government to government contact and people to people contact. अगर आप पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट देखिए कि किस तरीके से हमारे people to people contact degenerate हुए हैं ओवर टाइम, चाहे वो श्रीलंका की हम बात कर लें या बांग्लादेश इन स्पेसिफिक अगर हम बात कर लें, जिस देश को बनाने में हमने इतना बड़ा रोल प्ले किया, आज उसी देश के लोग हमें बहुत ही ज्यादा नफरत करते हैं। और इसमें मीडिया का और जिस तरीके से Social Media और मेन स्ट्रीम मीडिया पर जहर उगला जाता है समुदायों के खिलाफ, उसमें एक बड़ा रोल है कि आज बांग्लादेश, आज एक एवरेज बांग्लादेशी एक इंडियन से नफरत क्यों करता है। और दूसरा उससे भी ज्यादा बड़ा मुद्दा है गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट कॉन्टैक्ट, क्योंकि जब आप boycott maldives को कर रहे हो ट्रेंड, और जब आप उसको रोक नहीं रहे हो, उसको एक्टिवली इंकरेज कर रहे हो, जब आपके मिनिस्टर्स उसमें इन्वॉल्व हैं, तो वहां पीछे ये अंकल China में बैठकर मुस्कुरा रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारा प्लान ज्यादा सक्सेसफुल हो रहा है। तो इस boycott maldives से सबसे ज्यादा मुनाफा किसको हो रहा है, वो है चीन। क्योंकि अगर आप दूसरे सोर्सेस देखें, अगर आप अंडरस्टैंड करें, अगर आप ट्रैवल सोर्सेज से बात करें जो Maldives को फॉलो कर चुके हैं बहुत सालों से, वो आपको ये बताएंगे कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत के वजह से Maldives में टूरिज्म चल रहा है। आज दस प्रतिशत है, लेकिन उससे पहले और उसके अलावा भी Maldives में बहुत सारे और जगह से लोग आते हैं, यूरोप से आते हैं, रशिया से आते हैं, China से बीस प्रतिशत तक लोग आते थे Maldives में पैंडेमिक के चलते हुए, और पैंडेमिक में जो कंट्रोल्स आए China में, उसके बाद ये नंबर घट गया और India का नंबर ऊपर हो गया, क्योंकि Maldives हमारा सबसे करीबी इंटरनेशनल डेस्टिनेशन था जहां कोई पेपर वर्क रिक्वायर्ड नहीं था। तो ये जो एक ऑल्टरनेटिव है दूसरा कि लक्षद्वीप बन जाएगा एक ऑल्टरनेटिव टू Maldives अगर हम ऐसे चुटकी बजा दें, वो भी नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चरल सवाल है और ऑफकोर्स जियोग्राफिकल सवाल है, उस पर मैं आता हूं, मुझे एक मिनट दीजिए। उससे पहले यह बात समझाना बहुत जरूरी है कि दिल्ली को जिस तरीके से अभी डील करना चाहिए Maldives के साथ, वो एक किड्स ग्लव ट्रीटमेंट होना चाहिए। ये नहीं कि अस वर्सेस देम, हम तुम्हें ठोक देंगे, घर में घुस के मार देंगे, ये पाकिस्तान की बात नहीं हो रही है। यहां एक Maldives की बात हो रही है जो India से धीरे धीरे दूर जा रहा है और China के गोदी में जाकर बैठ जा रहा है। इस पूरे boycott maldives में जियोपॉलिटिक्स को समझना बहुत जरूरी है। India, Maldives, China, और China कैसे Maldives का इस्तेमाल करके हमें इनसर्कल करने की कोशिश कर रहा है। प्रधानमंत्री मोदी जब ट्वेंटी नाइनटीन में Maldives गए थे, उन्होंने एक joint hydrographic survey pact sign किया था। यह एक प्रतीक था इंडो Maldives डिफेंस टाइज का। नई सरकार आती है Maldives में, China favoured, China टिल्ट वाली सरकार आती है Maldives में। सबसे पहला one of the first things ये करती है, इस अग्रीमेंट को रद्द कर देती है। कोई joint hydrographic survey Maldivian waters पर नहीं होगा। इंडियन स्ट्रेटेजिक सर्कल्स में इसका मतलब क्या है, बहुत लोगों को पहले से ही समझ में आ रहा है कि हमारे स्फीयर ऑफ इंफ्लुएंस से अब Maldives बाहर जा रहा है। नॉट ओनली दैट, हम India के साथ डिफेंस एंगेजमेंट रखना नहीं चाहते हैं, तो Maldives ने जो एक security, high security level meeting होती है जो कोलंबो में, कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव, उसको भी स्किप कर दिया। मालदीवियन प्रेसिडेंट क्या करते हैं, इनॉग्रेशन के बाद तुर्की जाते हैं, अभी China में बैठे हुए हैं, India नहीं आते हैं, जैसा कि पहले ट्रेडिशन होता था कि फर्स्ट पोर्ट ऑफ कॉल, जो पहला बड़ा देश आप जाते हो वो आप India में आकर आप मिलते हो इंडियन एस्टैब्लिशमेंट के साथ। प्रेसिडेंट मिजू जो अपने प्रीडिसेसर के पॉलिसीज है ना, India फर्स्ट पॉलिसी, उसको रिवर्स कर रहे हैं, क्योंकि उनका पूरा स्टांस ये है कि भैया India से हमें खतरा है और India से खतरा है कि प्लैंक पर ही वो पावर में आए हैं, इसीलिए इंडियन मिलिट्री पर्सनेल जो उस आइलैंड पर मौजूद थे, Maldives में मौजूद थे, उन्हें वहां से वापस जाने को बोला। इसका नेक्स्ट स्टेप आप समझ सकते हैं कि अगर India की वहां से आर्मी बाहर जाती है तो कौन से देश की आर्मी वहां अंदर आकर बैठना चाहती है। India ने तो अपनी कड़ी आपत्ति जता दी है। जो Maldives के एनवॉय हैं इब्राहिम सहीब बे, उन्हें उन्हें ऑलरेडी बुलाकर उनको तो फटकार दे दी गई है, लेकिन Maldives में अब क्या फर्दर एक्शन लिया जाएगा इन तीन जूनियर मिनिस्टर्स पर, यह कहा जा रहा है कि वो प्रेसिडेंट मिजू जब बीजिंग से वापस आएंगे तभी उस पर फैसला लिया जाएगा। और यहां आता है geo-political ट्विस्ट। क्या ये सिर्फ अंटू चंटू जूनियर यंग मिनिस्टर्स थे जिन्हें मालूम नहीं था Social Media पर क्या कहना चाहिए, या सस्ते पॉइंट्स बटोरने की कोशिश करते हैं जैसा कि आपके चवन्नी टाइप पॉलिटिशियंस ऐसे में ही करने की कोशिश करते हैं, या फिर सरकार में ऐसे भी लोग हैं जो ये बात मानते हैं, सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट में ऐसे भी लोग हैं जो मानते हैं कि हो सकता है ये काम प्रेसिडेंट ने अप्रूव किया हो अपने China ट्रिप जाने से पहले, ये दिखाने के लिए कि हम China के साथ हैं और हम India के खिलाफ बोल रहे हैं। क्योंकि एक बात तो साफ है कि जो जी बैठा हुआ है China में, उसका स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट तो यही है कि इंडियन ओशन में अपने पोर्ट्स बैठाए। अगर पाकिस्तान में गोदार करेगा, अगर हम्बनटोटा में, अगर श्रीलंका में हम्बनटोटा करेगा, बीजिंग ऑब्वियसली चाहता है कि भैया Maldives पर भी चाइनीज का पैसा लगे और चाइनीज इंफ्रास्ट्रक्चर बने उस आइलैंड नेशन में, और अगर कर्जे में दब जाए Maldives तो और भी अच्छा है। देख लीजिए हिंदू में क्या हेडलाइन छपा है, आज का हेडलाइन है, क्या बोल रहे हैं वहां Maldives के प्रेसिडेंट जाकर China को बोल रहे हैं is a valued ally and integral collaborator. इस लाइन की सिग्निफिकेंस को मिस मत करिएगा। दो दिन के अंदर अंदर ये सब 48 आवर्स के अंदर अंदर हो रहा है कि एक तरफ India के खिलाफ गाली गलौच हो रही है, दूसरी तरफ China को इंटेग्रल कोलैबोरेटर बोला जा रहा है। और इसके बाद भाई साहब हमारे जो प्रेसिडेंट मिजू हैं वो प्रेसिडेंट जी से मिलेंगे, प्रीमियर ली क्वांग से मिलेंगे बीजिंग में, एक हफ्ते के टूर में कर रहे हैं China में, और China वहां इंफ्रास्ट्रक्चर एक्सपैंड करना चाहती है, टूरिज्म एक्सपैंड करना चाहती है, तो Maldives में आप समझ लीजिए China का दबदबा अभी और बढ़ने वाला है। नवंबर के महीने में India आउट कैंपेन लेकर आए थे और सडनली ये सारी चीजें हो रही हैं, तो आप समझ सकते हैं कि कहां क्या गेम खेला जा रहा है।
मीजू ये चाहते हैं कि फिश प्रोडक्ट्स जो हैं वो चाइना पर एक्सपोर्ट कर दिया जाए, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर दिया जाए, जिससे बहुत सारा पैसा आ जाएगा Maldives के पास। Fishing largest source of employment है Maldives में। 99% ऑफ द जो पूरी टेरिटरी है Maldives की वो तो ऐसे में भी सी में ही है, और एक्वेटिक प्रोडक्ट्स माने sea products, fishing etcetera etcetera, 98% export volume उसी की है। अब ये 98% एक्सपोर्ट कौन लेगा? और इसमें जो खेला जाता है गेम बाय चाइना, यही मॉडल बांग्लादेश के साथ अपनाया है। 25 बिलियन डॉलर तक का ट्रेड हो गया है बांग्लादेश और चाइना के बीच में। क्या चाइना टेक्सटाइल्स नहीं बना सकता है? ना, बना सकता है, लेकिन मैं तब भी 98% ड्यूटी फ्री ट्रीटमेंट दूंगा। ड्यूटी फ्री 98% बांग्लादेश के एक्सपोर्ट्स। आओ भैया बांग्लादेश, तुम हमें एक्सपोर्ट करो, तुम पैसा कमाओ और तुम हमारे स्फेयर ऑफ इंफ्लुएंस में आ जाओ। यही काम अब Maldives के साथ भी हो रहा है। तो क्लियरली एक प्रेजेंस वो अपनी बिल्ड करना चाहता है। जी की बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के बारे में हमने एक एपिसोड पहले ही बना के रखा है, उसको देख लीजिएगा। चाइना कह रहा है कि भैया हम आपका एयरपोर्ट जो है उसको और एक्सपैंड करने में हेल्प करेंगे। ऑलरेडी एक ब्रिज बना के रखा है, उसे चाइना Maldives फ्रेंडशिप ब्रिज कहा जाता है। तो मीजो कह रहे हैं कि भैया देखिए हमारी सरकार कीन है to explore this partnership of belt and road, माने जिससे वो भी चाइनीज स्फेयर ऑफ इंफ्लुएंस में आ जाए। उनको मतलब है कि भैया पैसा मिले कमर्शियल और वो उनकी वृद्धि हो। चाइनीज फर्म्स ने ऑलरेडी 1.37 बिलियन डॉलर्स Maldives में ऑलरेडी लगा के रखे हैं, तो ये पैसा अब और बढ़ने वाला है। ये चीजें हमें समझना होगा जिससे पहले कि हम सिर्फ boycott maldives boycott maldives चिल्लाएं। 2019 में, जैसा मैंने पहले भी बताया, 2019 में हम 10% टूरिज्म की बात कर रहे हैं। 2019 में China number 1 tourist destination था, 19.7% ऑफ ऑल फॉरेन विजिटर्स। ये पैंडेमिक के पहले था, ये पैंडेमिक के बाद भी हो सकता है। तो इस गलतफहमी में मत रहिएगा सिर्फ हमारे टूरिस्ट की वजह से ही Maldives में काम चल रहा है। लेकिन ये फहमी जरूर पालिएगा कि एक देश बैठा हुआ है और वो देख रहा है कि ये कुत्ता बिल्ली की जो लड़ाई चल रही है उसमें रोटी कौन उठाकर ले जाएगा, और वो हंस रहा है मंद मंद कि ये देखो लोग कैसे एक दूसरे का गला घोट रहे हैं। पीपल टू पीपल कांटेक्ट भी खत्म हो रहा है और सरकारी कांटेक्ट तो ऑलरेडी खराब हो ही चुका है। अब आते हैं एक फाइनल पॉइंट पर। बहुत लोग ये बोल रहे हैं कि Maldives का ऑल्टरनेटिव लक्षद्वीप बन सकता है। बन तो बिल्कुल सकता है, लेकिन बनना चाहिए या नहीं चाहिए उस पर भी हम सवाल दे देते हैं। चेतन भगत आजकल उनकी नॉवेल शायद बिक नहीं रही है, सीधा सीधा आर्टिकल ही लिख दिया है कि मूव ओवर Maldives, अब तो टाइम आ गया है लक्षद्वीप का। कुछ आंकड़े देख लेते हैं, कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। और मैं बार बार कह रहा हूं, ऐसा नहीं है कि हम टूरिस्ट डेस्टिनेशन डेवलप नहीं कर सकते हैं। टूरिज्म में बहुत काम हो रहा है और बहुत लोग भी आ रहे हैं हमारे देश पे, लेकिन लक्षद्वीप जो कि एक छोटा इको सेंसिटिव एरिया है, क्या हम उसे Maldives के साथ कंपेयर कर भी सकते हैं?
एक फ्लाइट, अभी एक एयरलाइन है जो ऑपरेट करती है flights from Cochin international airport to Lakshadweep, Agatti island में, और वो भी नैरो बॉडी। तो एक एयर स्ट्रिप है, एक प्रॉपर एयरपोर्ट भी नहीं है। आप कह रहे हो कि आप कंपीट करोगे Maldives के साथ, जहां 60 ग्लोबल सिटीज से बड़ी-बड़ी एयरलाइंस फ्लाइट्स भर सकती हैं। इंडियन एयरलाइंस अपने ही आई थिंक 58-60 फ्लाइट्स हमारा एवरी वीक जाता है। अगर आप सी रूट की बात करें, 6 पैसेंजर शिप हैं जो ऑपरेट करते हैं कोचिन और लक्षद्वीप के बीच में। टाइम कितना लेते हैं? 14-18 घंटे। माने आपके पास स्पीड बोट्स भी नहीं है, जेट बोट्स भी नहीं है, 14 से 18 घंटे लगते हैं बाय वाटर। अगर आप Maldives की बात करें तो पूरे के पूरे आइलैंड्स 40 किलोमीटर, 140 किलोमीटर के अंदर अंदर उसके कैपिटल से हैं और पूरी की पूरी स्पीड बोट और सी प्लेन से इंटरकनेक्टिविटी है। अगर आप लक्षद्वीप की बात करें तो आपको एक एंट्री परमिट की जरूरत होगी। मैं बाय द वे इसको सपोर्ट करता हूं क्योंकि ये एंट्री परमिट बनाया गया है उसके सेंसिटिव इकोलॉजिकल एरिया को प्रिजर्व करने के लिए। लेकिन ये समझ लीजिए, क्योंकि अगर टूरिज्म को आपको बढ़ावा देना है तो आपको एक क्लियरेंस सर्टिफिकेट चाहिए होगा लोकल पुलिस स्टेशन से, वैलिड आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स चाहिए होगा, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगाना होगा, एंट्री परमिट आपको सबमिट करनी होगी, 50 रुपए देने होंगे और उसके बाद ये प्रॉब्लम नहीं है, उसके बाद 10 से 15 दिन लगते हैं आपको ये परमिट मिलने के लिए। फिर वो परमिट आप सबमिट करते हो जब आप लक्षद्वीप में अराइव करते हो। तो ये वीजा ऑन अराइवल से भी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर है। दूसरी तरफ अगर आप इंडियंस के लिए देखिए, Maldives में वीजा ऑन अराइवल प्रोविजन है, आप अपना बैग बस्ता उठाइए, बस पासपोर्ट अपने साथ रखिए और सीधा आपको एंट्री मिल जाएगा जब आप आते हो Maldives में। इससे भी एक बेसिक इशू है, आप बात करते हो, आप कंपटीशन कर रहे हो Maldives के साथ, आपके पास पीने के लिए पानी नहीं है। अभी डीसैलिनेशन प्लांट्स लगाने की बात हो रही है। रिसेंटली प्रधानमंत्री मोदी ने एक low temperature thermal desalination plant, Kadmat में अभी इंस्टॉल होने की बात की है, जिससे कि अभी हर घर में पानी जा सके लक्षद्वीप में। तो अभी हम इस लेवल ऑफ डेवलपमेंट में हैं कि इसराइल वहां कह रहा है हां इसमें हम भी आपको हेल्प करेंगे। इसराइल अभी बहुत साथ दे रहा है हमारा, तो वो कह रहा है कि भैया अगर आप कहो तो कल से ही हम इस पर काम करना शुरू कर सक-, हमने ऑलरेडी सर्वे कर लिया है, हम, अ, कल से ही काम करना शुरू कर सकते हैं ऑन दिस डीसैलिनेशन प्रोग्राम। लेकिन just to make you aware कि भैया अभी सिचुएशन क्या है, और सोच लीजिए ये सारा काम हो जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो जाता है, पानी डेवलप हो जाता है, एयरपोर्ट्स डेवलप हो जाता है। क्या आप ऐसा करना चाहोगे? क्योंकि लक्षद्वीप सिर्फ 36 आइलैंड्स है, total area of 32 square kilometres, इसमें सिर्फ 10 आइलैंड्स इनहैबिटेड है। Maldives 10 गुना ज्यादा बड़ा है लक्षद्वीप से, तो उसकी जो हैंडलिंग कैपेसिटी है हमसे कई गुना ज्यादा है। उसके ऊपर लक्षद्वीप एक बहुत ही इकोलॉजिकल सेंसिटिव जोन में है। आप कितनी इकोलॉजी डिस्ट्रॉय करना चाहोगे? ऑलरेडी हम हिल्स में देख चुके हैं कि किस तरीके से हमने हिल्स को बर्बाद किया है टूरिज्म के चलते, तो हमें वॉल्यूम्स भी मॉडरेट करना होगा कि ऐसा नहीं है कि कोई भी मुंह उठाकर चले आए।
उसके ऊपर आता है कल्चरल फैक्टर। लक्षद्वीप में अल्कोहल बैंड है। हाल ही में न्यूज में था जब यह भी न्यूज आया कि लक्षद्वीप में बीफ को भी बैन कर दिया जाए। तो आप जो बड़ी बड़ी इंटरनेशनल पार्टीज की बात सोच रहे हो वो तो होगा नहीं लक्षद्वीप में, बड़े बड़े याचेस, बड़े बड़े फॉरेनर्स तो आएंगे नहीं। बहुत आइसोलेटेड है, बहुत ब्यूटीफुल है, इस पे कोई डाउट नहीं है। लेकिन देखिए Maldives को, है तो इस्लामिक नेशन, लेकिन जहां रिस्ट्रिक्शंस और अल्कोहल की बात हो, फैसिलिटीज में, टूरिस्ट फैसिलिटीज में, रिजॉर्ट्स में, वहां कोई पाबंदी नहीं है। पीजिए जितना आपको पीना है, करिए करिए जितनी अय्याशी आपको करनी है। यही काम बहुत सारे और भी देशों ने समझा है कि जहां बात टूरिज्म की आती है, जहां बात धंधे की आती है, तब आपको कल्चर को थोड़ा साइड में भी रखना पड़ता है। तो ये जो पूरा मुद्दा है पिछले दो दिनों से जो नेशनलिस्टिक सेंटिमेंट से चल रहा है, ये सिर्फ Social Media और नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स चला रही है। ये मुद्दा डिप्लोमेटिक चैनल से बहुत आराम से सुलझाया जा सकता था, एक्शन लिया जा सकता था और हमारे जो रिलेशंस हैं उसको मेंटेन किए जा सकते थे। अभी क्या हो रहा है, पीपल टू पीपल कांटेक्ट बिगड़ रहे हैं, क्योंकि अगर हम यहां ट्वीट कर रहे हैं, अगर हम यहां गाली गलौज कर रहे हैं, वो भी वहां गाली गलौज कर रहा है। बेनिफिट सिर्फ China को ही मिल रहा है इस सब में, वो एडवांटेज ले रहा है ये जो वॉर चल रहा है उसके बीच में। और एक बात बताइए, Social Media वॉरियर्स को क्या हमारे जयशंकर जी के ऊपर कोई भी विश्वास नहीं है? क्या हमारी फॉरेन पॉलिसी इतनी वीक हो गई है कि हमारी जनता को स्टेप इन करके बॉयकॉट करने की जरूरत होगी? क्या वो टेढ़ी उंगली से घी नहीं निकाल सकते हैं? खुद ही सोचिए कि किस तरीके से हम अपने ही सरकार को डिस्क्रेडिट कर रहे हैं by running these hashtag campaigns. People to people contact जरूरी है। ये हैशटैग कैंपेन करोगे तो लॉन्ग टर्म में अपने देश का मजाक उड़ा रहे हो और नुकसान करा रहे हो। और मीजू का जो India आउट कैंपेन है उसको और बेनिफिट करा रहे हो, क्योंकि अब वो जाके बोलेगा देखिए इस देश के लोग ऐसे ही चीज करते रहते हैं। इस Social Media war को थोड़ा कम करो, हमारे जो मिनिस्टर्स हैं, हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, उन्हें ये सिचुएशन हैंडल करने दो। Social Media वाले इतने गुस्से में क्यों रहते हो? हमेशा कुछ बॉयकॉट करना जरूरी है? तो ठीक है, बॉयकॉट Deshbhakt लिख दो चलो नीचे कमेंट्स में। इतना ही शौक है भैया, हमारे देश को थोड़ा छोड़ दो, हमारे देश के जो रिलेशनशिप्स हैं उनको थोड़ा छोड़ दो, नीचे लिख दो। अगर भड़ास निकालनी है निकालो, चलो भड़ास निकालो, कमेंट सेक्शन में लिखो हैशटैग बॉयकॉट Deshbhakt, तसल्ली भी आ जाएगी थोड़ी सी, है मैं भी रोने लगूंगा। कर कर चलो।